दही बड़ा खाना तो हर किसी को अच्छा लगता है, लेकिन दही बड़ा बनाना हर किसी को अच्छा नहीं लगता, क्योंकि इसमें टाइम जो लगता है। तो आज हम बनाएंगे ऐसा दही बड़ा जिसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, फटाफट से पाँच मिनट में बनेगा और खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी, इतना ज़्यादा सॉफ्ट कि मुंह में घुल जाए। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
दही बड़ा बनाने के लिए हमने ले लिया है दही। ये दही मैंने घर में जमाई है और ये बहुत ही अच्छी दही जमी है। आप चाहे तो मार्केट से ले सकते हैं या घर में भी जमा सकते हैं। इसे हम डालेंगे मिक्सी के जार में। आपको जितना भी दही बड़ा बनाना है उस हिसाब से दही लें, इसे मिक्सी के जार में डालें और इसे फेंट लेंगे। आप चाहे तो दही को बिना फेंटे भी यूज कर सकते हैं, लेकिन वो देखने में थोड़ा कम अच्छा लगता है, तो इसे मिक्सी के जार में फेंट लेंगे। तो दही बड़ा के लिए एकदम परफेक्ट दही तैयार हो जाएगी। ये दही हमने फेंट लिया है, इसे हम बड़े बर्तन में निकालेंगे क्योंकि बड़े बनाकर हमें सीधे इसी में डालना है। चीनी को दही के साथ ना फेंटे, नहीं तो पानी अलग हो जाता है, तो चीनी को बाद में ही डालें। एक चम्मच के करीब हम भुना पिसा जीरा डालेंगे, आधा चम्मच काला नमक डालेंगे और आधा चम्मच से कम हम सफ़ेद नमक डालेंगे। दोनों ही नमक यूज करें, काला नमक से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ी सी पिसी लाल मिर्च डालेंगे जिससे इसका कलर बहुत ही अच्छा बन जाएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। ये दही तैयार है बड़ा बनाने के लिए। अब चलिए फटाफट से बड़े भी बना लेते हैं। बड़े बनाने के लिए हमने लिए हैं ब्रेड और ये ब्रेड के चारों कोनों को काट कर अलग कर देना है। इसका जो ये ब्राउन सा भाग होता है इसे हम निकाल दें। अगर ये लगा रह गया ना तो फिर बड़ों का शेप अच्छे से बनाते नहीं बनता है, तो इसे निकाल दें। आपको जितना ज़्यादा बड़ा बनाना हो उतना ब्रेड का ये चारों किनारा काट कर निकाल दें। हमने ब्रेड का चारों किनारा काट कर निकाल दिया है। ये ब्रेड को हम डबल कर लेंगे, यानी कि एक के ऊपर एक रख देंगे ताकि इसका जो हम बड़ा बनाए वो थोड़ा बड़े शेप में बने, नहीं तो बहुत नन्हा मुन्ना सा बन जाएगा। तो आपकी मर्जी, अगर इसे बहुत छोटा बनाना चाहते हैं तो सिंगल सिंगल एक ही ब्रेड लेकर उसे राउंड राउंड शेप दें। अगर आपको थोड़ा बड़ा सा बड़ा बनाना है तो आप इसे डबल कर लें। दोनों ही ब्रेड को हम पानी में डुबोएंगे और इसको हाथ से दबाते हुए गोल शेप देंगे, जैसे बड़ों का शेप होता है बिल्कुल वैसे ही। इसे बड़े ही हल्के हाथ से करें और हाथ से थोड़ा दबाते जाए ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। अभी ये ब्रेड एकदम सॉफ्ट हो गया है और इसको दबा देंगे तो एकदम बढ़िया सा गोला इसका बन जाएगा। और जब इसको हम दही में डालेंगे तो ये वापस से उतना ही बड़ा गोला बन जाता है, क्योंकि दही अंदर तक चली जाती है तो एकदम बढ़िया सा स्पंजी सा गोला बन जाता है। और ये दही बड़ा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप चाहे एकदम गोल मटोल सा बना लें या हाथ से थोड़ा सा दबा कर इसे बड़ों का शेप दे दें, यानी कि थोड़ा सा चिपटा कर दें और ये बड़ों का शेप ले लेगा। इसी तरीके से हम सारे ब्रेड को पानी में एक एक करके डिप करते जाएंगे और इसे हाथ से दबाते हुए गोल शेप देकर सीधे दही में डाल देंगे।
दही बड़ा बनाने का ये तरीका बहुत ही आसान है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। सारे बड़ों को हमने बना लिया है और इसको हमने दही में डाल दिया है। अभी हम इसको अलट पलट कर अच्छे से दही इसमें मिला देंगे। ये दही इसमें बहुत ही जल्दी से सोख लेती है और दही अंदर तक चली जाती है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी सा बन जाता है। ये आप देख सकते हैं, ये दही बड़े कितने फूले फूले से हो गए हैं, दही इसमें अंदर तक जा चुकी है। आप इसे चाहे तुरंत सर्व कर सकते हैं या दो मिनट बाद सर्व कर सकते हैं, मर्जी आपकी। आप देख सकते हैं ये दही बड़े कितने ज़्यादा फूल गए हैं। यूँ तो आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन इसे और भी ज़्यादा टेस्टी और चटपटा सा बना देते हैं। तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा भुना पिसा जीरा, इमली की चटनी डाल सकते हैं, या इमली की चटनी आपने नहीं बनाई है तो डालें इसमें थोड़ा सा टमाटो केचप, ये खट्टा मीठा स्वाद देगा। थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और थोड़ी सी पिसी लाल मिर्च डालेंगे, थोड़े से अनार के दाने डाल देंगे और थोड़ी सी भुजिया नमकीन डाल देंगे, या आपको जो नमकीन पसंद हो वो डाल सकते हैं। थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती डाल देंगे। अब देखिए ये दही बड़े कितने ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। ये जितने ज़्यादा देखने में अच्छे लग रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा है। तो आप इस तरीके से पाँच मिनट में ये दही बड़ा बनाकर खा सकते हैं और घर में कोई मेहमान आए तो आप उसे फटाफट से ऐसे दही बड़ा बनाकर खिला सकते हैं। अभी ये दही बड़ा खाने का नंबर आ गया तो मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। इतनी कम मेहनत में इतना ज़्यादा टेस्टी दही बड़ा खाने को मिलेगा, ये आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो देर किस बात की, ब्रेड लाइए, दही को फेंटिए और फटाफट से ये दही बड़ा बना करके खाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये दही बड़ा कैसा लगा। कितना आसान है, ना दाल भिगोने का झंझट, ना ही पीसने का, ना ही गैस जलाने का, ना ही इसे तलने का, बस फटाफट से बनाया और सबको खिलाया। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी मज़ेदार नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।